नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम बात करेंगे Magnetic Effects Of Current के बारे में और इसके अंदर एक एक्सपेरिमेंट भी देखेंगे, एक एक्टिविटी भी देखेंगे जिसके थ्रू ये पता लगता है कि करंट के कारण मैग्नेटिक इफेक्ट जनरेट होता है। ये पता लगाया गया था ओर्स्टेड के द्वारा 1820 के अंदर। पहले, इससे पहले क्या है, इलेक्ट्रिक करंट और मैग्नेटिक फील्ड को या कहें कि मैग्नेटिज्म और इलेक्ट्रिसिटी को दोनों को अलग-अलग समझा जाता था, लेकिन इसके बाद इनको कंबाइन किया गया क्योंकि करंट के कारण क्या है, मैग्नेटिक फील्ड जो है जनरेट होता है, यानी कि मैग्नेटिक इफेक्ट ये करंट क्रिएट करता है। तो इस एक्सपेरिमेंट के दौरान क्या पता चला कि जब हम कंपास का यूज़ करते हैं, अब कंपास भी एक तरह का मैग्नेटिक मटेरियल है, तो कंपास का जब हम यूज़ करते हैं उसको हम जो इलेक्ट्रिक वायर है जिसमें से एक वायर में से मान लीजिए करंट फ्लो कर रहा है, उसके पास अगर आप कंपास को रख दें तो ये डिफ्लेक्शन शो करती है। यहीं से पता चलता है कि करंट जो है मैग्नेटिक फील्ड या कहें कि मैग्नेटिक इफेक्ट जो है क्रिएट करता है। और इसी तरह से अगर इस करंट के डायरेक्शन को हम रिवर्स कर देते हैं तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड जो है इसकी डायरेक्शन भी अगर हम कहें कंपास के थ्रू देख सकते हैं कि वो रिवर्स हो चुकी है, अपोजिट डायरेक्शन शो करती है कंपास। तो इसके लिए हमने यहाँ पे दो फिगर बनाई हैं, इन दोनों सर्किट के थ्रू हम समझेंगे कि किस तरह से ये कंपास जो है ये अपनी डायरेक्शन को चेंज करती है। तो इसके लिए आपको क्या लेना है, एक थिकर कॉपर वायर लेनी है। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं ए बी और इसके अंदर जो करंट फ्लो करेगा इस डायरेक्शन में करेगा। इस तरफ आप ले लीजिए साउथ और इस तरफ आप ले लीजिए नॉर्थ ले लीजिए। आप ये जो डायरेक्शन है इस तरह से आप शो कर दीजिए यहाँ पे कि किस किस तरफ कौन कौन सी डायरेक्शन है, यहाँ पर हम लिख देते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये वेस्ट है, ये ईस्ट है, ये साउथ है और ये नॉर्थ है, इस तरह से। तो यहाँ पे ये साउथ और ये आपने नॉर्थ लिया और आपने एक कंपास ले ली। यहाँ पे ये क्या है कंपास, हम इसको सी बोल देते हैं। तो ये कंपास है। स्टार्टिंग के अंदर जो इसकी डायरेक्शन होगी इस तरह से होगी, ये इस डायरेक्शन में होगी जिस तरफ हमने ये दिखाई है, यानी कि सोर्थ जो साउथ और नॉर्थ डायरेक्शन में होगी। तो साउथ और नॉर्थ डायरेक्शन में जब ये होगी तो जैसे ही आप यहाँ पे ये रेजिस्टेंस यूज़ किया गया है, ये बैटरी है, ये की है, जब की को आप जो है यहाँ पे डालेंगे तब ये सर्किट कंप्लीट होगा। तो इस तरह से बैटरी के थ्रू जब आप करंट सप्लाई करेंगे तो यहाँ पे देखिए ए से बी की तरफ जा रहा है, यानी कि साउथ से नॉर्थ की तरफ जा रहा है। तो ये जो कंपास है ये आपने जो इसके नीचे रखी है ये जो है वेस्ट की तरफ डिफ्लेक्शन शो करेगी, इस तरह से जो है ये डिफ्लेक्ट होना स्टार्ट कर देगी, यानी कि ये वेस्ट की तरफ जाएगी, जो कि हमने ये दिखाया है वेस्ट डायरेक्शन है। तो साउथ से नॉर्थ की तरफ जब, अ, करंट फ्लो होगा तो पहले ये साउथ नॉर्थ की डायरेक्शन में अलाइन थी, लेकिन एकदम से वेस्ट की तरफ जो है डिफ्लेक्ट हो जाएगी। इसको आप याद रख सकते हैं इस वर्ड से, स्नो से, यानी कि साउथ नॉर्थ डायरेक्शन में जब करंट फ्लो करेगा तो ये जो डायरेक्शन होगी कंपास की ऑन वेस्ट होगी।
तो वेस्ट की तरफ जाएगी। इसी तरह से अगर करंट की डायरेक्शन जो है चेंज कर दी जाए, यानी कि यहाँ से जैसे यहाँ साउथ है यहाँ नॉर्थ है, आप इसकी डायरेक्शन को उल्टी कर दें इस तरह से, यहाँ ए था या बी था, अब बी से ए आपने डायरेक्शन कर दी करंट की, उल्टी कर दी। अब जो डिफ्लेक्शन है वो क्या रहेगी, वो आपकी डिफ्लेक्शन ईस्ट की तरफ आ जाएगी। ये जो डिफ्लेक्शन है इस तरफ ईस्ट की तरफ आ जाएगी, तो ये ईस्ट की तरफ शो करेगी। यानी कि जब ए से बी की तरफ डायरेक्शन थी तो नीडल ने वेस्ट की तरफ दिखाई कंपास ने जो डायरेक्शन है, और जब बी से ए की तरफ आपने रिवर्स कर दी डायरेक्शन करंट की, यानी कि यहाँ साउथ से नॉर्थ की तरफ से, यहाँ नॉर्थ से आपने साउथ की तरफ कर ली, तो ये जो नीडल है कंपास ये भी अपनी डायरेक्शन को अपोजिट कर देगी। पहले वेस्ट की तरफ थी, अब ईस्ट की तरफ ये डिफ्लेक्शन दिखाएगी। तो इस तरह से हमें पता चलता है कि ये जो वायर है, ये करंट कैरिंग जो वायर है, इसके आसपास मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होता है। और अगर इसके करंट को हम रिवर्स कर दें, जैसा कि हमने सेकंड फिगर के अंदर दिखाया, तो ये जो कंपास है अपनी डिफ्लेक्शन को भी उल्टा कर देती है। पहले वेस्ट पे थी तो फिर ये ईस्ट पे कर देगी। तो इससे ये शो होता है कि ये बिल्कुल जो सही है कि करंट कैरिंग जो भी कंडक्टर है या वायर है वो अपने आसपास मैग्नेटिक इफेक्ट को क्रिएट करती है। तो ये था मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।